Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the proton pump inhibitors. तो PROTON PUMP INHIBITORS class के जो मेडिकेशन है उसके बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि what are the main basic use of this medicines, फिर उनके डोजेस के बारे में हम जानेंगे, फिर किस तरह से ये मेडिकेशंस काम करते कि जिसको हम कहते हैं उसके मोड ऑफ एक्शन या फिर उसकी MECHANISM ऑफ एक्शन के बारे में स्टडी करेंगे, एज वेल एज उनके जो इफ़ेक्टिव डोजेस क्या होते हैं, किस तरह से उसको ली जाती है और कौन-कौन से उनके SIDE-EFFECTS होते हैं। तो ये सभी के बारे में हम ये वीडियो लेक्चर में डिटेल में स्टडी करेंगे ऑफ PROTON PUMP INHIBITORS। तो टाइटल स्लाइड को थोड़ा हम समझ ले तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अलग-अलग, अ, जो ब्रांड्स देख सकते हैं कि जो PROTON PUMP INHIBITORS medication है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं पेंटोप्राजोल्स के गैस्ट्रो रेजिस्टेंट टैबलेट देख सकते हैं, नीचे भी pantoprazole sodium gastro resistance tablet है। यहाँ पे जो आप देख सकते तो रेबीप्राजोल सोडियम के टैबलेट्स है एज पर आईपी, और यहाँ पे जो है वो है ओमिप्राजोल के कैप्सूल्स। तो ये सारे मेडिकेशंस आप यूज़ करते हो क्योंकि जब आपको कोई ना कोई हमारे गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक रिलेटेड कोई डिसीज़ हो तो उसमें ये प्रिस्क्राइब की जाती है। तो डिटेल में जानते हैं अब ये मेडिकेशंस के बारे में ये वीडियो लेक्चर में। तो expert lecture by Amar sir, mister Amar M Raval, assistant professor, founder of PHARMAROCKS. Thank you friends for be in a 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on app PHARMAROCKS. Test series के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero. तो अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से आपको डाउनलोड करिए, अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो उसको गूगल प्ले स्टोर पर से डाउनलोड करके test series, study material, video lecture को एक्सेस करके आप ऑनलाइन स्टडी कर सकते हैं ऑन PHARMAROCKS मोबाइल एप्लीकेशन। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझिए definition of PROTON PUMP INHIBITORS। तो PROTON PUMP INHIBITORS are a member of class of medication, class of medications whose main aim, whose main aim or action is to profound and prolong reduction of stomach acid production.
तो यहाँ पे जो PROTON PUMP INHIBITORS है उनका जो काम होता है रिड्यूसेस द एसिड, या फिर जो हम कहते हैं कि जो हमारा stomach के अंदर जो stomach एसिड जो प्रोड्यूस होता है उसको और उसकी जो अमाउंट है वो रिड्यूस करने का काम करते हैं कि जब वो सीक्रेट होता है तो वो सीक्रेट होने का जो टाइम पीरियड है या फिर वो कितने टाइम तक सीक्रेट होते हैं, तो उसको जो नॉर्मल कंडीशन में जो समझो कि कोई डिसीज कंडीशन के कारण एक्सेसिव अमाउंट में में ये stomach एसिड प्रोड्यूस हो रहा है और उसके कारण आपको गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक रिलेटेड अलग अलग डिसीज एंड डिसऑर्डर्स हो रहे हैं। जैसे कि एसिड जब इंक्रीज होता है stomach में तो ये एसिड इंक्रीज होने के कारण कि जो आपका stomach एसिड है ये समझो कि यहाँ पे नॉर्मल रेंज तक है तब चलो सही है, बट समझो कि और ज़्यादा उसकी अमाउंट इंक्रीज होती जाती है तो उसके कारण सबसे पहले तो पेशेंट जो है वो एसिडिटी जैसा फील करता है कि जो एसिडिटी या फिर हाइपर एसिडिटी कहते हैं वो। फिर ये एसिड जो है वो ऊपर ईसोफेगस की ओर भी जा सकता है जिसको हम कहते हैं गैस्ट्रो इसोफेगियल रिफ्लक्स डिसीज की जो जीईआरडी कहा जाता है। फिर एक्सेसिव एसिड समझो कि stomach में रहेगा तो आगे जाके वो stomach के अंदर कर सकता है अल्सर, आगे जाके वो पेप्टिक अल्सर या फिर और भी समझो कि कॉम्प्लिकेशंस वहाँ पे हो सकते हैं। वो एसिड ज़्यादा समझो कि नीचे की ओर जाता है तो ये डिओडेनल के रीजन में डिओडेनल अल्सर भी प्रोड्यूस कर सकता है। तो एक्सेसिव एसिड्स के कारण कि जो हम कहते हैं कि हमारे बॉडी के जो बैलेंसिंग, तो एक होता है हमारा वात, पित्त की जो हमारा एसिड है, और तीसरी चीज़ जो है वो कफ कहा जाता है। कि आयुर्वेदा के अंदर ये तीनों एलिमेंट्स प्रॉपर बैलेंस होते हैं, दैट इज वात, पित्त एंड कफ। वात मतलब कि वायु की जो गैस है, पित्त मतलब कि जो हमारे बॉडी का एसिड, एंड थर्ड चीज़ जो कफ की जिसको हम कहते हैं मेडिकल टर्म्स में कफ या फिर उसको म्यूकस भी कहते हैं। तो ये तीनों जब प्रॉपर बैलेंस हो तब तक कोई डिसीज़ या फिर डिसऑर्डर्स नहीं होते, बट जब इम्बैलेंसिंग होती है तो उस वक्त अलग अलग कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। तो जब ये एसिड एक्सेसिव अमाउंट में सिक्रेट होता है तो उस वक्त उसको सिक्रेट करने वाले जो पंप जो होते हैं कि जो हम कहते हैं कि PROTON PUMPS, PROTON PUMPS, तो PROTON PUMPS को इनहिबिट करना जरूरी होता है कि जिसके कारण ये पंप इनहिबिट हो जाएंगे तो जो सेल ये एसिड सिक्रेट करते हैं हमारे stomach के अंदर वो सिक्रेट होना बंद हो जाएगा। तो ये ऐसे मेडिकेशन है कि क्या करती थी है, प्रोलॉन्ग रिडक्शन करती है stomach acid के प्रोडक्शन का by inhibiting the proton pumps. And PPI work by inhibiting the certain stomach cell from pumping acid into the stomach. कि स्टमक के जो लाइनिंग्स होती है, कि ये वाले जो लाइनिंग्स आप देख रहे हैं स्टमक के, तो वहाँ पे कुछ ऐसे सेल्स होते हैं कि जो सीक्रेट करते हैं एसिड। तो PROTON PUMP INHIBITORS का टारगेट यही होता है कि ये जो यहाँ पे जो सेल्स होते हैं कि जो सीक्रेट करते हैं stomach एसिड, उनको कर देना है इनहिबिट। अगर वो सेल्स की एक्टिविटी इनहिबिट हो जाएगी तो एसिड सीक्रेट होना बंद हो जाएगा और उसके कारण जो लेवल मेंटेन है एसिड का वो फिक्स रहेगा और एक्सेसिव एसिड जो है वो प्रोड्यूस नहीं होगा। बिकॉज जितना नॉर्मल चाहिए उतना ही ओके है, बट जब एक्सेसिव एसिड प्रोड्यूस होता हो तो उसको इस तरह से हम मेडिकेशन से कंट्रोल करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो टैबलेट जो आप देख सकते हैं ये वाली कि proton pump inhibitor turn off proton pumps and reduce the acid की ये जो मेडिकेशन जब यहाँ पे पहुँचती है तो वो मेडिकेशंस की जो इफेक्ट के कारण एसिड सिक्रेशन जो है वो रिड्यूस होता है कि acid produce by proton pump यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे इसोफेगस और ये है मेडिकेशंस की जो PROTON PUMP INHIBITOR क्लास की है। तो PROTON PUMP INHIBITORS को कब लेना है कि जब आपको हार्ट बर्न होता हो या फिर गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल रिलेटेड कोई भी डिसीज होगी जिसके कारण आपको एक्सेसिव एसिडिटी हो जाती है, तो they taken 30 to 60 minutes before a meal. ये खास समझिए कि PROTON PUMP INHIBITORS के जो मेडिकेशन से वो बिफोर मील लिए जाते हैं कि खाना खाने से पहले या फिर समझो कि आप की हैबिट ऐसी कि आप ब्रेकफास्ट से पहले लेते हैं तो ऑलवेज बिफोर मील ही उसको ली जाती है। तो ये खास important point. And PPI can prevent और reduce the heartburn due to the excessive acid. However, they do not work as well when taken on demand as they do when taken over a period of time. कि जब आप जब उसकी तुरंत आप यूज़ करेंगे कि समझो कि खाना खाने के बाद आपको ऐसा लगता है कि एसिडिटी फील हुई और फिर आप समझो कि ये मेडिकेशंस लेते हैं तो वो अच्छे से काम नहीं करेगा, बट जब आप उसको बिफोर मील लेंगे तो जो है वो उसकी इफेक्टिवनेस काफ़ी अच्छी मिलेगी कि To quantify and compare the effect on daytime gastric acidity of omeprazole and lansoprazole daily taken 15 minutes before breakfast with that of the same drug taken without a meal. कि जब आप इफेक्ट जब चेक करते तो उसमें जब बिफोर मील मेडिकेशंस दी जाती है तो उस वक्त उसके जो इफेक्टिवनेस है वो हमें अच्छे मिलते हैं compare to the with और without meal, with that of same drug taken without a meal और विथ मील। तो मेनली आपको ये चीज़ ही याद रखनी है यहाँ पे ये स्लाइड के अकॉर्डिंग टू कि समझो कि आप ओमीप्राजोल यूज़ कर रहे हैं या फिर आप लैंसोप्राजोल गैस्ट्रो रेजिस्टेंट कैप्सूल्स वगैरह यूज़ करते हैं तो एटलीस्ट आधा घंटे पहले आपके खाने के थर्टी मिनट्स या सिक्सटी मिनट्स से पहले ये टैबलेट्स जो है वो आपको लेनी चाहिए कि जिससे कारण उसकी जो इफ़ेक्टिवनेस है वो आपको अच्छी मिलेगी। तो मेडिकेशंस के एग्जांपल देखें तो सबसे पहले समझते हैं कि अवेलेबल ओवर द काउंटर कि जो विदाउट प्रिस्क्रिप्शन हम कहते हैं that are omeprazole, esomeprazole, lansoprazole and Zegerid. तो जो जैगेरिड है वो कॉम्बिनेशन है ओमीप्राजोल विथ सोडियम बाइकार्बोनेट कि इस ओमीप्राजोल के साथ कॉम्बिनेशन में रहता है सोडियम बाइकार्बोनेट एंड ये जो मेडिकेशन है वो काफ़ी पावरफुल रहती है कि जो कहे कि हार्ट बर्न रहता है किसी को एसिडिटी के कारण तो वो अच्छे से ठीक करता है। और ये आपको विदाउट प्रिस्क्रिप्शन मिल जाती है ओवर द काउंटर और ये मेडिकेशंस आप जो है वो बिफोर मील यूज़ करेंगे तो अवेलेबल ओवर द काउंटर ये खास कि जो हम ओटीसी मेडिकेशंस कहते हैं ओमीप्राजोल, एसोमीप्राजोल एंड लैंसोप्राजोल। तो यहाँ पे देख सकते हैं लैंसोप्राजोल लेंजोल थर्टी की जो थर्टी एम जी उसकी स्ट्रेंथ है और ओमीप्राजोल के कैप्सूल्स आप देख सकते हैं कि जिसकी स्ट्रेंथ है ट्वेंटी एम जी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं PROTON PUMP INHIBITORS के अलग अलग डोजेस कि जो ओमीप्राजोल है उसका डिफाइंड डेली DOSE की जो इक्विवेलेंट हम कहें तो ट्वेंटी एम जी जितना है। पेंटोप्राजोल देखें तो फोर्टी एम जी, फिर इसोमीप्राजोल उसका थर्टी एम जी जितना DOSE, लैंसोप्राजोल थर्टी एम जी की जो काफ़ी इफेक्टिव और इक्विवेलेंट डेली DOSE रहता है एंड रेबीप्राजोल का रहता है ट्वेंटी एम जी।
तो यहाँ पे आप लेबल्स भी देख सकते हैं मेडिकेशंस के ऊपर कि जो मार्केटेड फॉर्मुलेशंस आप देख सकते हैं, लैंसोप्राजोल थर्टी एम जी का आप देख सकते हैं, ओमीप्राजोल के कैप्सूल्स ट्वेंटी एम जी स्ट्रेंथ में भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर ऐसे मेडिकेशंस सेम क्लास के अंदर की जो प्रिस्क्रिप्शन ओनली है, प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है PROTON PUMP INHIBITORS के अंदर, तो they are rabeprazole and pantoprazole and third that is dexlansoprazole. तो डेक्सलांसोप्राजोल डिले रिलीज कैप्सूल आप देख सकते हैं, उसकी भी स्ट्रेंथ है थर्टी एम जी। पेंटोप्राजोल का ट्वेंटी एम जी का यहाँ पे देख सकते हैं फॉर्मुलेशन मार्केटेड, एंड नीचे जो है वो पेंटोप्राजोल सोडियम का फोर्टी एम जी का मार्केटेड फॉर्मुलेशन है। तो रेबीप्राजोल, पेंटोप्राजोल एंड डेक्सलांसोप्राजोल जो है वो रहेंगे स्पेशली आर एक्स ओनली, कि ये आप ओ टी सी नहीं ले सकते, उनको जो है वो प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शंस के साथ ही पेशेंट को दी जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं rabeprazole sodium tablets as per I P, जिसकी स्ट्रेंथ है टेन टू एन जी। तो इसका हम टैबलेट का लेबल अच्छे से पढ़ते हैं तो देखिए लिखा है कि each enteric coated tablets contain rabeprazole twenty M G, फिर storage store in a cool and dry place and keep out of reach of the children. और आर एक्स खास लिखा है कि आर एक्स ओनली रहते हैं ये रेबीप्राजोल सोडियम के टैबलेट्स। तो बिफोर मील खास as per the direction of physician आपको ये मेडिकेशंस यूज़ करनी होती है और उसके हमने डोजेस भी जान लिए। तब जान लीजिए कि जो हमारे बॉडी के अंदर जो एसिड सिक्रेट होता है वो किस तरह से होता है stomach के अंदर, कि how is acid secreted in the stomach. तो stomach के अंदर जो एक स्पेशलाइज सेल होते हैं कि जो हमने फर्स्ट स्लाइड के अंदर देखा था कि जिसमें लिखा था कि स्पेशल सेल, तो ये स्पेशल सेल का जो नाम है वो है पेरिएटल सेल। पेरिएटल सेल। तो acid is secreted by parietal cells in the proximal two third of the stomach. कि जो टू थर्ड पोर्शन जो हम कहते हैं stomach का, कि जो प्रॉक्सिमल रीजन है stomach का, वहाँ पे आए जो पेरिएटल सेल है वो सिक्रेट करते हैं एसिड।
और ये गैस्ट्रिक एसिड जो है वो हमारे फूड के, जब हम खाना खाते हैं तो उसके डाइजेशन के लिए ज़रूरी है। तो gastric acid aid the digestion by creating the optimal pH for pepsin and gastric lipase and by stimulating pancreatic bicarbonate secretion की जो हम फूड लेते हैं जो भी, तो उसके प्रॉपर डाइजेशन के लिए जो ऑप्टिमम पीएच चाहिए वो सेटअप करने के लिए हमारा गैस्ट्रिक एसिड सिक्रेट होता है। तो यहाँ पे रहे जो प्रोटॉन पंप्स होते हैं वो उसके अंदर काम करते हैं। और पेरिएटल सेल में देखिए कि आप यहाँ पे एसिटाइल कोलाइन का ये सिंबल, हिस्टामाइन और गैस्ट्रिन। तो यहाँ पे रहे जो प्रोटॉन पंप्स आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो प्रोटॉन पंप्स है कि ये वाला, कि ये जो सिंबल भी दिया है प्रोटॉन पंप, वो काम करते हैं कि जिसके कारण जो ल्यूमेन ऑफ गैस्ट्रिक पिट, ये पेरिएटल सेल का रीजन और इनटू द ब्लड, तो एच सी ओ थ्री है सी एल माइनस वो ब्लड के अंदर जाते हैं और पेरिएटल सेल में रहा एच टू और सी ओ टू कार्बोनिक एनहाइड्रेस जो एंजाइम के कारण एच टू सी ओ थ्री के अंदर कन्वर्ट होता है और एच टू सी ओ थ्री में से एच प्लस और एच सी ओ थ्री माइनस जो है वो उसका फॉर्मेशन होता है। तो ये जो एच प्लस है वो जो है, जो हम कहते हैं कि प्रोटॉन पंप, प्रोटॉन पंप जो है वो उसको जो ल्यूमेन है गैस्ट्रिक पीट का वहाँ पे उनको ट्रांसफ़र करते हैं और H plus के साथ सी एल माइनस भी आते हैं और ये H plus और सी एल माइनस कंबाइन होके H plus और सी एल माइनस तैयार करते हैं एच सी एल कि जो हो गया हाइड्रोक्लोरिक एसिड और ये एच सी एल ही है हमारा स्टमक एसिड। तो ये जो स्टमक एसिड जो है जो फॉर्म हुआ वो तभी फॉर्म होता है कि जब सी एल के साथ H plus जो है वो कंबाइन होते हैं। तो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स मेडिकेशंस क्या करती है, ये जो पंप है कि ये जो H plus है उनको यहाँ की ओर भेजने का काम करते हैं। तो समझो कि ये पंप यहाँ से इनहिबिट हो जाता है तो ये H plus जो है यहाँ पे नहीं आएंगे और H plus नहीं आएंगे तो सी एल माइनस का कोई यूज़ नहीं होगा, बिकॉज H प्लस होगा और सी एल होगा तो ही वो एक दूसरे के साथ कंबाइन होके एच सी एल बनाएंगे।
तो यही MECHANISM है कि PROTON PUMP INHIBITOR क्लास के जो मेडिकेशंस डेवलप हुए तो ये यही कॉन्सेप्ट से डेवलप किए गए कि पेरिएटल सेल के अंदर जो H2 और CO2 combine होकर H2CO3 बनाते हैं, H2CO3 में से HCO3 minus and H plus form होते हैं। ये HCO3 तो ब्लड के अंदर चला जाता है, बट H प्लस को जो प्रोटॉन पंप्स होते हैं वो यहाँ पे कि जो ल्यूमेन कहते हैं गैस्ट्रिक पिट का, वहाँ पे भेजती है और वहाँ पे ये H प्लस और Cl माइनस कंबाइन होके बनाते हैं stomach एसिड। और ये जब कोई डिसीज कंडीशन ना हो तो ये नॉर्मल अमाउंट के अंदर H प्लस और Cl माइनस प्रोड्यूस होते हैं, बट समझो कि ये एक्सेस अमाउंट में प्रोड्यूस हो तो उस वक्त ज़रूरी होता है ये प्रोटॉन पंप को टेम्पररी जो है वो ब्लॉक करना, कि जिसके कारण रिड्यूस हो सकता है stomach एसिड का प्रोडक्शन। तो यहाँ पे समझिए MECHANISM के अंदर कि proton pump inhibitors inhibit the gastric acid secretion by selectively and non-competitively inactivating and block the H plus, K plus, ATPase pump. कि जो हमने प्रीवियस डायग्राम में भी देखा कि जो पंप जो है हमारा कि ये वाला कि H plus K plus ATPase pump की जो H plus and Cl minus को यहाँ पे भेजते हैं और वो प्रोड्यूस करते हैं stomach एसिड की जो HCl है, कि ये Cl माइनस यहाँ पे आएंगे और H प्लस, तो H प्लस और Cl माइनस कंबाइन होके बनाते हैं ये HCl। तो PPI क्या करते हैं, ये H प्लस का यहाँ पे आना ही ब्लॉक कर देते हैं, तो जिसके कारण H प्लस तो आ नहीं सकेगा, H प्लस नहीं आएगा तो बिना H प्लस के क्लोरीन जो है वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है वो प्रोड्यूस नहीं कर सकता और ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएगा एसिड सिक्रेशन। तो इस तरह से हमारी PROTON PUMP INHIBITORS के मेडिकेशंस जो है वो काम करते हैं कि molecules of the parietal cell but possibly only those that are actively secreting the acids. कि स्पेशली जो H plus K plus ATPase जो पंप होता है या फिर जो हम उसको दूसरे वर्ड में प्रोटॉन पंप भी कहते हैं, तो ये प्रोटॉन पंप को ये कर देती है मेडिकेशंस इनहिबिट कर देती है या फिर ब्लॉक कर देती है। This might imply that stimulation of acid secretion by meal is necessary for optimal inhibition of gastric secretion.
तो ये है main mechanism of proton pump inhibitor. सब जान लेते हैं उसके यूजेस। तो relieve the symptoms of acid reflux, कि जब एसिड आपका इसोफेगस के ओर रिफ्लक्स होता है और उसके कारण क्या होता है, गैस्ट्रो इसोफेगियल रिफ्लक्स डिसीज की जिसको हम कहते हैं GERD। तो ये उसको अच्छे से ट्रीट करने के लिए GERD को ये मेडिकेशंस हम यूज़ करते हैं कि जिसके कारण ये पेंटोप्राजोल या फिर ओमिप्राजोल, इसोमोप्राजोल, लेंसोप्राजोल कोई भी PPI लेने से ये एक्सेसिव एसिड प्रोड्यूस होना हो जाएगा स्टॉप, और जिसके कारण GERD के जो सिम्टम्स में से पेशेंट को रिलीफ मिलता है। फिर ज़ोलिंजर एलिसन सिंड्रोम के अंदर भी ये मेडिकेशंस पेशेंट को दिए जाते हैं। ट्रीट और डिओडिनल अल्सर, पेप्टिक अल्सर या फिर स्टमक या फिर गैस्ट्रिक अल्सर हम कहते हैं, and treat and damage to the lower oesophagus cause by treat damage to the lower oesophagus cause by acid reflux. के समझो कि ये एसिड ऊपर की ओर रिफ्लक्स होता रहता है तो उसके कारण जो लोअर इसोफेगस का जो रीजन डैमेज होता है तो उसको ट्रीट करने के लिए भी हम ये मेडिकेशंस यूज़ करते हैं। And to treat the condition of acidity, even जब किसी को एसिडिटी का प्रॉब्लम होता है या फिर कोई मेडिकेशंस के कारण एसिडिटी होती है तो एंटीबायोटिक्स के साथ भी कई बार जो है वोमीप्राजोल है या फिर रेबीप्राजोल, पेंटोप्राजोल, ऐसे मेडिकेशंस कॉम्बिनेशन में दी जाती है कि जिसके कारण एसिड सिक्रेशन जो है वो कंट्रोल में रहे और एक्सेसिव एसिड जो है वो सिक्रेट ना हो और पेशेंट को एसिडिटी में से रिलीफ मिल सके। फिर हम समझते हैं उसके SIDE-EFFECTS क्या है। तो numerous side effect of proton pump inhibitors, ये समझिए कि न्यूमेरस साइड इफेक्ट, इसलिए ये बात है कि जब आपको ज़रूरत है तो उतने डोजेस में ही यूज़ करें, इसका एक्सेसिव यूज़ ना करें। Do not use in a excessive the proton pump inhibitor, because उसके जो SIDE-EFFECTS हम देखेंगे तो increase the risk of gastric neoplasia, कि नियो गैस्ट्रिक नियोप्लाजिया होने के रिस्क इससे बढ़ जाते हैं। किडनी डिसीज हो सकती है कि एक्सेसिव अमाउंट में ये मेडिकेशंस लेने से किडनी डिसीज हो सकती है। डिमेंशिया कि जिसको हम कह सकते हैं loss of memory, language, problem solving and other thinking abilities जो होती है कि जो स्पेशली हमारे ब्रेन की जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम रिलेटेड हो सकता है पेशेंट को प्रॉब्लम। फिर लीवर डिसीज भी हो सकती है उसके अंदर और फ्रैक्चर्स।
तो यहाँ पे पॉइंट समझिए, डायग्राम के साथ समझिए। तो सबसे पहले यहाँ से कि गैस्ट्रिक नियोप्लाजिया, तो एक्सेसिव PPIs के कारण कार्सिनोमा हो सकता है वहाँ पे, कि जिसको गैस्ट्रिक नियोप्लाजिया हम कह सकते हैं। स्पेशली कि एक्सेसिव ये मेडिकेशंस भी फिर वहाँ पे अपने SIDE-EFFECTS देती है और जिसके कारण गैस्ट्रिक नियोप्लाजिया हो सकता है। सेकंड समझे तो ये आपकी किडनी, तो किडनी डिसीज हो सकती है। थर्ड पॉइंट समझिए तो डिमेंशिया, कि जो हमारे ब्रेन रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स, कि आपकी मेमोरी का लॉस होना, लैंग्वेज का जो अंडरस्टैंडिंग होती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग का एक अंडरस्टैंडिंग होता है, या फिर आपकी एबिलिटी होती है प्रॉब्लम सॉल्व करने की, as well as thinking abilities होती है, वो सब होती है loss due to the excessive use of this proton pump inhibitors. फिर लीवर डिसीज, कि जो आपका ये लीवर है वो उसके अंदर डैमेज हो सकता है, कि जिसको हम दे सकते हैं नंबर फोर। और फिफ्थ नंबर में आप देखें तो आपके बॉन्स जो है वो वीक हो सकते हैं और उनकी जाके उनका हो सकता है फ्रैक्चर। तो सभी पॉइंट समझिए कि जो फ्रैक्चर यहाँ पे नंबर फाइव, नंबर दो वाला देखिए kidney disease, number one that is gastric neoplasia, number four that is liver disease, number three कि जो आपके ब्रेन को अफेक्ट करेगा दैट इज द डिमेंशिया। तो ये SIDE-EFFECTS प्रोड्यूस हो सकते हैं PROTON PUMP INHIBITORS को यूज करने से। So thank you friends for watching this lecture specially on the proton pump inhibitors. Video को जरूर से लाइक करिए, वैल्यूएबल कमेंट्स करिए, शेयर करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए। You can also join us on a WhatsApp group nine four two six one eight zero eight three six. So get the links of PHARMAROCKS app in a description box. Access करिए study material, test series and video lecture on app PHARMAROCKS. So good luck and all the best.